हेलो फ्रेंड्स तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आपका Ayush counselling है, उसका स्टे राउंड स्टार्ट हो चुका है। तो आपके पास ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है Ayush courses में एडमिशन लेने की। इसमें आप B M S, B H M S, B U M S इन सभी कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं, बी एस एम एस सीधा जो होता है। तो यहाँ पर जो आपका शेड्यूल है इसका स्ट्रे वैकेंसी का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं stray vacancy round है। तो यहाँ पर जो है गवर्नमेंट और गवर्नमेंट एडेड सेंट्रल यूनिवर्सिटी इनके लिए जो है counselling होने वाला है। इसका जो शेड्यूल है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 28 अक्टूबर से ये स्टार्ट होगा और 31 तक आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद जो चॉइस फिलिंग होगी वो 29 से ही स्टार्ट हो जाएगी और 31 तक ये चलेगी। इसका टाइम जो है आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर जो आपका पेमेंट की फैसिलिटी है वह इकतीस अक्टूबर और आपका पाँच बजे तक है शाम तक, यानी कि फाइव पी एम। वैसे ही आप देखोगे चॉइस फिलिंग तो ये इकतीस अक्टूबर और आपका ग्यारह पचपन तक ये है रात में, है ना। उसके बाद जो अलॉटमेंट आएगा वो आपका एक नवंबर तक आपका अलॉटमेंट आ जाएगा, तो <clears throat> जल्दी है काफ़ी। उसके बाद जो है यहाँ पर जो है रिजल्ट जो आता है, यानी कि एक जो प्रोविजनल आता है वह एक को आ जाएगा और जो फाइनल रिजल्ट जो होता है वो दो तारीख तक आ जाएगा। आपको रिपोर्टिंग के लिए जो है चार दिन का टाइम मिल रहा है, तीन से सात दिन का। यहाँ पर आपको रिपोर्टिंग करवानी है कॉलेज जाके। तो इस प्रकार से जो है शेड्यूल है, तो आप देख सकते हैं कि <clears throat> यहाँ पर आप जो है इस शेड्यूल को फॉलो करके अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जिन लोगों को कॉलेज नहीं मिला है आगे के तीन राउंड में, वो बच्चे भी यहाँ पर जो है चॉइस फिलिंग कर सकते हैं और उनको आगे कॉलेज अलॉट हो सकता है। इस राउंड में cut off जो है काफ़ी लो रहता है, तो जो भी अगर बॉर्डर पे हैं बच्चे तो वह इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर cut off जो है लो रहने वाला है। काफ़ी जो अच्छे कॉलेज हैं उनका भी cut off इसमें लो रहता है और कम रैंक पर अच्छा कॉलेज आपको मिल जाता है। तो बाकी सारा अगर आपका counselling से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।